स्रीजीतन्राम मांजीजी ने जिस संदर्व में कहा कि संतोस मांजीजी को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए उस संदर्व को बदल दिया गया आप अगर देखेंगे उठाकर तो क्या है समाज बात का नारा जो है कि 10 में 90 सोसित हैं 90 भाग अमारा है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिश्चेदारी तो अब सवाल है कि जिसकी संख्या है वो तो अपनी हिश्चेदारी चाहता है वो बात स्री जीतन राम मांजी जी नहीं कहीं है वो बात उस यात्रा के दौरान जनता के बीच से आ रहा था तो इतना जो मतलब समाज के सबसे निंचले पाइदान का लड़का और वहां अगर उस मुकाम तक है इस अच्छा के सबसे उच्चतर अस्तर पर है वैसे लोगों को अगर जिम्मेदारी दी जाती है सबस्कार अब दीक्रे नियूस फोर्णेशन और मैं हूँ सांत्वना आपके साथ पिछले करीब छे महीनों से बिहार में महागचबंदन की सरकार चल रही है जहां साथ दलों के साजयदारी के साथ नितीश और तिजस्वी यानि की चाचा भतीजे की सरकार बिहार में बनी हु लेकर और बिहार की सियासत को लेकर खासा मुखड नजर आ रहे हैं उनके ताजा बयान की बात की जाए तो जीतना मांची ने साफ तोर पर कह दिया है कि उनके बेटे यानि के बिहार सरकार में मंत्री संतोश मांची को बिहार का अगला मुक्ष मंत्री बनाया जाए क्योंकि वो इस योग यहें पढ़े लिखे नीता है और उन्हें आगे आने का मौका दिया जाए इसे कड़ी में आज हम बात करेंगे हमके मुक्ष रास्ट प्रवक्ता शेहम सुन्दर जी के साथ जिन से हम जानेंगे आकरकार जीतनामान जी के इस बयान का मतलब क्या है और ये क्या politics ह जो वो करना चा रहे हैं हम जो जीतनामांजी की पाची है वो क्या सोचती है बहार की राज़ृती को लेकर और खासकर मुक्ष मंत्री निटीश कुमार के साथ साजहेदारी को लेकर सबसे पहलें आपका स्पागत शॉयम सुन्दर जिया हमाए चानल भाड बहार में महाघज से कि उनके बेचे को मुख्यमंत्री बनाया जाए कौन सा पॉलिटिक्स है क्या ये प्रैशर पॉलिटिक्स है देखे आपने उनके पूरे बयानों को सुना होगा उन्होंने जो कहा उसमें एक लाइन उन्होंने कही थी कि प्रतिकात्मक होता है राजनीत में कोई भी बात जो अप कहते हैं या कोई निर्णग लेते हैं तो प्रतिकात्मक होता है। के सबसे मनें उचे पाइदान पर रहने वाले नायक थे तो हमने वहां से शुरुवात की मगद की आत्रा पर हैं मगद जो है चंद्रगुप्त की धर्ती रही है सम्राट असो की धर्ती है चानक की का एक मनें गली है कि उनके नेत्रितों में मगद ने बहुत सारा इतिहास है हम लोगों का जो पार्टी है वो गरीब किसे गरीब लोगों के बीच में जो लोग जिनके रहने का घर नहीं जिनको खाने का अनाज नहीं जिनके लिए मतलब कहिए कि कोई विवस्था नहीं लोगों के बीच में भी रहकर करके वो एक बनवासी की जिन्दगी जी रहे है वैसे लोगों से भी हम लोग मिल रहे हैं सत्तर साल के बाद पचत्तर साल देश के आजादी का अमरित काल चल ला है तो इस अमरित काल के बाद एक वर्ग ऐसा तो है जिसको की समाज के मुख्यधारा से अभी भी बहुत दूर है एक बड़ी आवादी है आप अगर देखेंगे उठा कर तो क्या है समाज बात का नारा जो है कि सव में नब्बे सोसित है नब्बे भाग हमारा है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिश्चेदारी तो अब सवाल है कि जिसकी संख्या है वो तो अपनी हिस्षेदारी चाहता है वो बात स्री जीतन राम मांजी जी ने नहीं कही है वो बात उस यात्रा के दौरान जनता के बीच से आ रहा था जनता के बीच से उठ रहा था मंच पर किसी ने भासन दे दिया जो कारी करता है जो वहां के लोकल निता है उनमें से आवाज आई कि हमारा बेटा स्वंतोस मांजी क्यों नहीं मुखमंत्री होगा तो वो तो जनता उनको अपना बेटा कह रही है उसी क्रम में जब नीचे उत्रे मांजी जाब तो पत्रकारों ने पूछ लिया कि आपके मंद से अलग आवाज आ रही है तब उन्होंने कहा कि कोई बात प्रदिकात्मक होती है तो उसमें उन्होंने कहा कि आखिर जो सबसे निचले अगर आप देखेंगे तो दलित वर्ग और दलित मेर्ग में भी जो सबसे निचले पाइदान पर माने जाते हैं वो भूईयां जाती से आते हैं मांजी जाती से आते हैं तब उन से रहें गया कॉलेज में तो इतना जो मतलब समाज के सबसे निचले पाइदान का लड़का और वहां अगर उस मुकाम तक है इस अच्छा के सबसे उच्छतर अस्तर पर है वैसे लोगों को अगर जिम्मेदारी दी जाती है तो निच्चित रूप से जो जिसकी बात लोग करते हैं बात तो सब करते हैं लेकिन जो हकीकत है कि जो उनके बीच से आया है वो मुख्यमंतरी अगर होगा तो लोगों को लगेगा और बाकई राजनीत में जो आप प्रतीक गढ़ना चाहते हैं आप देखेंगे ना कि हम राश्वपती का भी मतलब उम्मिदवार बनाते हैं तो उसमें भी जाती तलासते हैं जाती बताते हैं बजापता एनाउंस होता है तो यह क्यों होता है यह इसलिए होता है कि जिसके नुमाइंदे वो हैं जो सबसे समाज के निचले पाइदान पर जो हासिये पर सैकड़ों सालों से है उसको यह लगे कि मेरे बीच का भी कोई गया है तो वो तो उसी संदर्व में कर रहे थे और कुछ हकीकत भी है इसमें कि समाज के सबसे जो निचले पाइदान की बात हो रहे ही तो वो कहा है आपको तलासना होगा ना आज मैं तो आपसे भी सवाल करूँगा कि मिडिया को भी इस बात को पूछना चाहिए कि आखिर क्या आप देख लेना कि जहां आरच्छन है जितनी सीटों पर आरच्छन है उत सोलर आजसभा सांसद जाते हैं तमाम पाटियों से हम लोग जो बात कर रहा है वो केवल राजनितिक बात नहीं हो समाजिक बात है समाज में इस बात की चर्चा होती है बिहार से एक भी अनसुची जाती जन जाती से नहीं है इसका जवाब कौन देगा विधान परिशत के उठाने की बात हो रही है, 75 सालों से उठाने की बात हो रही है, कैसे उठाया जाएगा, इसका जवाब तो ढूंड रहे हैं, लोग खोज रहे हैं पर ये माना जा रहा है कि कहीं न कहीं जीतन आमान जी ने अपने इस बयान से तिजस्वी आदफ पर निशाना साधने की कोशिश किया है चुकि मुक्षे मंद्री नितीश कमाने सारवजुने तोर पर ये एलान किया है कि उनके उतरा दिकारी तिजस्वी आदफ होंगे तो क्य जिना करनी की कोशिश की जा रही है कि संतोर्श रमान जी चुकि एक बहुत पढ़ी लिखे वेक्ती हैं तो उनका पलरा जादा भारी हो सकता है चुकि तिजस्वे आदव इतने पढ़ी लिखे नहीं है क्या ये भी कोशिश है आपकी पार्टी के तरफ से नहीं देखिए ये मकसद ऐसा नहीं है उन्होंने स्पस्ट भी किया है ये कोई भी चर्चा जब होती है तो जिसकी रही भावना जैसी प्रहुमूरत देखें तो इसी लोग अपने मन के हिसाब से बात करते हैं हम तो कहते हैं कि जो भी मुख्यमंत्री के रेश में है केवल तेजस्वी प्रशा होती है कि नितिक कुमार जी के बाद जनता देल-उनाइटेड में कोई नित्री तो पैदा हो भारती जनता पार्टी में है चिराग पास्वान है वहाँ हैं माले है सब पार्टियां कांगरेस हैं सब को और अपना तलास्ता है कोई भी जो बिहार की राजनीत में उभरता हुआ चेहरा है जो नितिश कुमार जी के बाद मुक्मंत्री के तौर पर अपने आपको या उसकी पार्टी उसको देखना चाहती है परोस्ती है तो उन तमाम चेहरों को आप देख लें सिच्छा का बात आकिर जब होता है तो आप क्यों कहते हैं दलित क्यों है क्योंकि उसके पास सिच्छा नहीं है उसके पास पैसे नहीं है समाज में जो जीने की जो नीड है उसमें वो पिछड जाते हैं तो फिर उस बात पर अगर आप देखेंगे तो सिच्छा से कितना मरहूम है वो समाज और उसमें जो आखिर बाव बावा साहब रमभितकर को जोगा मिला तो उनकी बिद्धुता के कारण मिला कई भासाओं के जानकार कई देशों के संबिधान की जानकारी और उस समय कई जितनी डिग्रियां उनके पास थी उतना देश नहीं बिश्ट में किसी के पास नहीं था तो दलित वर के साथ तो एक पढ़े लिखे लोग सीम नहीं होने चाहिए क्या तो सवाल है कि पढ़े लिखे लोग अगर बिहार बिहार चानक की धरती है बिहार बुद्ध की धरती मावीर की धरती है बिहार तो उसमें उन्होंने का कि जितने नाम है उसमें मिडिया ने चला दिया या विपच्च का य नाम की चर्चा करके उन लड़ाना चाहते हैं हम तो कहते हैं जितने भी नौजवान आ रहे हैं राजनीत में उन नौजवानों में आप देखिए जितने पार्टी के प्रमुक नाम तो हम क्यूं ले नाम लेकिन आप हर पार्टीयों में देख लें कि हर पार्टीयों में लोग का नाम भरता रहता है, तो उसमें भी संतोस मांजी सबसे qualified हैं की नहीं है, सबसे ज़़ादा पढ़े हैं की नहीं है, और कौन है संतोस मांजी, जीतन राम मांजी के पहले की पीड़ी को देखें, तो मजदूरी करने वाला, बंधवा मजदूर का काम करने वाला और उस परिवार से उभर कर वो लड़का आज इस मकाम पर पहुंचा है राजनीत में आने के पहले सिच्चा के उच्चतम पाइदान पर पहुंचा है तो इस पर तो एक चर्चा होगी उनके बीच में जब वो जाते हैं जब गरीब संपर मुख्यमंत्री नहीं एक पुर्णकालिक हमको मुख्यमंत्री के तौर पर देखा जाए और माना जाए तो ये उनका दर्द है तो जैसा कि आपने सुना श्याम सुन्दर जी की बातों को इनका साफ कहना है कि गरीब संपर कियात्रा की जो शुरुवात संतोश मांजी और जी व्यक्ति के द्वारा प्रतिनिधित्व हो बिहार का उन्हें मौका दिया जाना चाहिए और संतोश मांजी चुके एक दलित का बेटा है और इतना क्वालिफाइड है तो आखिरकार उसे बिहार के मुख्यमंत्री का चेहरा क्यों नहीं बनाया जाए जनता की आवास को जीतन नमाजी ने साफ कहा है कि हमारी कोई व्यक्तिक तिक्षा नहीं है बलकि जिन लोगों से हमने मुलाकात की जिस जनता के बीच हम गए उस जनता की ये मांग है कि समाज में जहां 90 प्रतिशत दलित है जहां दलितों के सबसे जादा और बड़ी हिस्सदारी है उनका बेटा बि